Good morning all of you. बच्चों, आज हम लोग Hindi कक्षा के अंतर्गत Hindi फर्स्ट के पाठ तेरह के दोहा दशक पाठ का अध्ययन करेंगे। दोहा दशक, इस पाठ में तुलसीदास और रहीमदास के द्वारा रचित कुछ दोहे दिए गए हैं और उन दोहों में मनुष्य के जीवन से संबंधित कुछ बातें कही गई हैं। बच्चों, हमें जीवन में व्यवहारिक, तथ्यान्वेषी और वैज्ञानिक दृष्टिकोण को अपनाने वाला होना चाहिए। तो बच्चों, दोहा दशक पाठ के दोहों का अध्ययन करने से पहले आइए हम पहले महाकवि तुलसीदास के जीवन से कुछ परिचय प्राप्त करें। लेखक परिचय। पहला आपका है तुलसीदास का परिचय। तुलसीदास का जन्म सन 1532 ईस्वी में राजापुर में हुआ था। विलक्षण प्रतिभा के धनी तुलसीदास भारत के महान कवि हैं। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। बच्चों, कृतियाँ का अर्थ होता है रचनाएँ। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं रामचरितमानस, दोहावली, कवितावली, गीतावली, विनय पत्रिका, पार्वती मंगल, जानकी मंगल और बरैवे रामायण इत्यादि। इसके बाद देखिए रहीम दास का परिचय। रहीम का जन्म पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं रहीम सतसई, रास पंचाध्यायी इत्यादि। इनकी मृत्यु 1626 ईस्वी में हुई। यहाँ पर तुलसीदास के जीवन से संबंधित कुछ अन्य बातें मैं आपको बताना चाहूँगी। तुलसीदास जी का जन्म संवत पंद्रह सौ नवासी को उत्तर प्रदेश, जिसे वर्तमान समय में बांदा जिला के नाम से हम लोग जानते हैं, के राजापुर नामक गांव में हुआ था।
इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे तथा माता का नाम हुलसी था। इनका विवाह दीनबंधु पाठक की पुत्री रत्नावली से हुआ था। अपनी पत्नी रत्नावली से अत्यधिक प्रेम के कारण तुलसी को रत्नावली की फटकार, लाज न आई आपको दौरे आयहु नाथ, ऐसी बात उनकी पत्नी रत्नावली ने कही और इसको सुनने के बाद उनके जीवन में अचानक परिवर्तन हो गया, जिससे इनका जीवन ही परिवर्तित हो गया। पत्नी के उपदेश से तुलसी के मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया। इनके गुरु बाबा नरहरिदास थे, जिन्होंने इन्हें दीक्षा दी। इनका अधिकांश जीवन चित्रकूट, काशी तथा अयोध्या में बीता। तुलसी का बचपन बड़े कष्टों में बीता। माता पिता दोनों चल बसे और इन्हें भीख मांगकर अपना पेट पालना पड़ा था। इसी बीच इनका परिचय राम भक्त साधुओं से हुआ और इन्हें ज्ञानार्जन का अनुपम अवसर मिल गया। पत्नी के व्यंग बाणों से विरक्त होने की लोक प्रचलित कथा को कोई प्रमाण नहीं मिला। तुलसी भ्रमण करते रहे और इस प्रकार समाज की तत्कालीन स्थिति से इनका सीधा संपर्क हुआ। इनकी दीर्घकालीन, इनका जो दीर्घकालीन अनुभव और अध्ययन इन्होंने जो किया, उसका परिणाम यह हुआ कि तुलसी की बहुत सारी अमूल्य कृतियाँ हैं, जो उस समय के भारतीय समाज के लिए तो उन्नायक सिद्ध हुई। आज भी जीवन को मर्यादित करने के लिए उतनी ही उपयोगी हैं। तुलसीदास द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या उनतालीस बताई जाती है। इनमें रामचरितमानस, कवितावली, विनय पत्रिका, दोहावली, गीतावली, जानकी मंगल, हनुमान चालीसा, बरैवे रामायण आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय है। तो बच्चों, आइए हम लोग पाठ की ओर चलते हैं। दोहा दशक।
प्रस्तुत पाठ में तुलसीदास और रहीम के दोहे व कुंडलियाँ संकलित हैं। इन दोहों व कुंडलियों में जीवन की कुछ व्यवहारिक नीति कुशल अनुभवजनित तथा सिद्ध बातें रोचक ढंग से कही गई हैं। प्रेरणा के ये नन्हे दीप हमें विषम परिस्थितियों के अंधकार से निकालने में सहायक होते हैं। इनकी हर एक पंक्ति में एक जीवन संदेश निहित है। इन्हें पढ़िए, समझिए और अपने आचरण में उतारने का प्रयास करिए। तुलसीदास का पहला दोहा है, देखते ही हर से नहीं, नैनन नहीं सनेह, तुलसी वहाँ न जाइए, कंचन बरसे में। तुलसीदास जी कहते हैं कि देखते ही हर से नहीं। तुलसीदास जी कहते हैं कि जिस स्थान पर लोग आपके जाने से प्रसन्न नहीं होते हैं और नैनन नहीं सनेह, और जहाँ लोगों की आँखों में आपके लिए प्रेम अथवा स्नेह न हो, तो तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसी वहाँ न जाइए, कंचन बरसे में। उनका कहना है कि ऐसे स्थान पर भले ही कंचन, कंचन का अर्थ होता है सोना, भले ही वहाँ पर धन की कितनी भी वर्षा क्यों ना हो रही हो, आपको वहाँ पर नहीं जाना चाहिए। देखते ही हर से नहीं, नैनन नहीं सनेह, तुलसी वहाँ न जाइए, कंचन बरसे में। तुलसीदास जी कहते हैं कि जिस स्थान पर लोग आपके जाने से प्रसन्न नहीं होते हैं, जहाँ लोगों की आँखों में आपके लिए प्रेम या स्नेह का स्थान नहीं है, उस स्थान पर चाहे जितनी भी धन की वर्षा हो रही हो, चाहे वहाँ सोना ही क्यों ना बरस रहा हो, वहाँ पर आपको नहीं जाना चाहिए। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, तुलसी दया न छोड़िए, जब लग घट में प्राण। बच्चों, मूल का अर्थ होता है जड़ और घट का अर्थ होता है, एक अर्थ तो उसका घड़ा होता है, लेकिन एक घट का अर्थ होता है शरीर। यह जो हमारा मनुष्य शरीर है।
तो तुलसीदास जी कहते हैं कि धर्म, दया धर्म का मूल है। धर्म जो है वह दया की भावना से उत्पन्न होती है और पाप मूल अभिमान, और जो अभिमान होता है, यदि किसी मनुष्य के अंदर दया की भावना है तो वहाँ धर्म अपने आप उत्पन्न हो जाएगा। लेकिन यदि उसके अंदर अभिमान है तो वह अभिमान जो है वह हमेशा पाप की जड़ होती है। पाप मूल अभिमान। मनुष्य के अंदर यदि अभिमान है तो वह हमेशा पाप को ही जन्म देगा। और तुलसी दया न छोड़िए जब लगी घट में प्राण। तुलसीदास जी कहते हैं कि मनुष्य के शरीर में जब तक प्राण हैं तब तक उसे दया की भावना को छोड़ना नहीं चाहिए। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। तुलसी दया न छोड़िए जब लगी घट में प्राण। तुलसीदास जी कहते हैं कि जो यदि किसी व्यक्ति के, मनुष्य के मन में दया की भावना है तो वहीं से धर्म की भावना उत्पन्न होती है। और अभिमान तो केवल पाप को ही जन्म देता है। इसीलिए तुलसीदास जी कहते हैं कि मनुष्य के शरीर में जब तक प्राण है तब तक दया भावना कभी नहीं छोड़नी चाहिए। अगला दोहा आपका है कि तुलसी पावस के समय धरी कोकिल मौन। तुलसी पावस के समय धरी कोकिल मौन, अब तो दादुर वक्ता भय हम ही पूछे कौन। अब तो दादुर वक्ता भय हम ही पूछे कौन। तुलसीदास जी कहते हैं कि वर्षा ऋतु में मेढकों के टर्राने की आवाज़ इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कोयल की मीठी बोड़ी वाणी जो है वह उनके शोर में दब जाती है। तुलसीदास जी कहते हैं कि जब वर्षा ऋतु आती है तो वर्षा ऋतु में मेढक इतना ज़्यादा बोलने लगते हैं कि उनके बोलने की आवाज़ के आगे कोयल की जो मीठी बोली है वह उन लोगों के शोर में दब जाती है। इसीलिए कहा गया है कि तुलसी पावस के समय, पावस का अर्थ होता है वर्षा ऋतु और कोकिल का अर्थ होता है कोयल, दादुर का अर्थ होता है मेढक।
तो तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसी पावस के समय, तुलसीदास जी कहते हैं कि वर्षा ऋतु के समय धरी कोकिल मौन, जो कोयल होती है वह मौन धारण कर लेती है, क्योंकि वह बोलती भी अगर है तो अब तो दादुर वक्ता भय, हम ही पूछे कौन। वह यह जानती है कि मेढकों के बोलने के आगे, मेढकों की आवाज़ के आगे मेरी आवाज़ को कौन सुनेगा। तुलसी मीठे वचन से सुख उपजत चहुओर, वशीकरण एक मंत्र है, परिहरि वचन कठोर। तुलसीदास जी कहते हैं कि तुलसी मीठे वचन से सुख उपजत चहुओर, अर्थात तुलसीदास जी कहते हैं कि यदि कोई मीठे बोल बोलता है, मीठे वचन बोलता है तो उससे चारों ओर सुख फैलता है। वशीकरण एक मंत्र है, परिहरि वचन कठोर। यदि कोई मीठी वाणी में बात करता है, मीठी वाणी बोलता है तो उससे पूरे समाज में चारों ओर सुख की प्राप्ति होती है, सुख फैलता है, सभी लोगों को सुख प्राप्त होता है। इसलिए कहते हैं कि किसी को मीठा बोल, किसी के मीठा बोलने से यह एक प्रकार का वशीकरण मंत्र है। यदि कोई मीठा बोलता है तो किसी को वश में करने का यह एक मंत्र है। मीठी बोली जो है वह एक प्रकार का मंत्र है जिससे हम किसी को भी वश में कर सकते हैं। इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वह कभी भी कठोर वचन बोलने का प्रयास न करे। वह हमेशा कठोर वचन को छोड़कर मीठा बोलने का ही प्रयास करे। ऐसा तुलसीदास जी कहते हैं कि जो मीठी वाणी बोलता है, जो मनुष्य मीठी वाणी बोलता है, उससे पूरे समाज में सुख की प्राप्ति होती है, चारों ओर सुख फैलता है। और यह जो मीठी वाणी है, यह एक प्रकार का किसी को भी वश में करने का एक मंत्र है। और इसलिए मनुष्य को कठोर वचन छोड़कर मीठा बोलने का ही प्रयास करना चाहिए।
अगला दोहा देखते हैं। संत समागम हरि कथा, तुलसी दुर्लभ दोय, सुत दारा अरु लक्ष्मी, पापी के भी होए। संत समागम, तुलसीदास जी कहते हैं कि उनके कहने का अर्थ यह है कि पुत्र, पुत्री, परिवार, पत्नी, धन दौलत इत्यादि तो पापी के घर भी होता है, इसलिए यह बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन संतों का समागम और अच्छे लोगों के समकक्ष रहना और ईश्वर के भजन कीर्तन और हरि कथा को सुनना, यह अत्यंत दुर्लभ कार्य होता है। संत समागम हरि कथा, तुलसी दुर्लभ दोय, सुत दारा अरु लक्ष्मी, पापी के भी होए। कहने का अर्थ यह है कि सुत दारा, पुत्र पुत्री, परिवार, पत्नी, धन दौलत, यह तो एक पापी व्यक्ति जो है उसके पास भी होता है, लेकिन जो संत हैं, जो संतों की संगति है या हरि की कथा है, वह उस पापी के पास नहीं हो सकती है। वह उसी व्यक्ति के पास होगी जो मर्यादा में रहकर कार्य करता है। तो जो मर्यादित व्यक्ति है, जो ईश्वर को भजता है, उसके पास पुत्र पुत्री, धन दौलत ये सब कुछ होते हुए भी या ना भी हो तो यह बहुत बड़ी बात होती है कि हमें अच्छे मनुष्यों का साथ मिले, संतों का साथ मिले और हरि की कथा को सुनने का अवसर मिले। तो बच्चों, यह तुलसीदास जी के द्वारा कहे गए दोहे थे। आइए अब हम लोग रहीम दास के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। रहीम दास रहीम दास का जीवन परिचय, भाषा शैली, रचनाएँ एवं कृतियाँ।
रहीम दास का जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय, कवि परिचय एवं भाषा शैली और उनकी प्रमुख रचनाएँ एवं कृतियाँ। रहीम दास का जीवन परिचय एवं साहित्यिक परिचय। आइए हम देखते हैं कि रहीम दास का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। जन्म सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई, हुआ था और मृत्यु इनकी सन सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुई थी। रहीम का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। उनका जन्म सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी के लगभग लाहौर नगर, जो कि अब पाकिस्तान में है, वहाँ हुआ था। ये अकबर के संरक्षक बैरम खां के पुत्र थे। अकबर ने बैरम खां को हज पर भेज दिया। मार्ग में उनके शत्रु ने उनका वध कर दिया। अकबर ने रहीम एवं उनकी माँ को अपने पास बुला लिया तथा दोनों की स्वयं देखभाल की तथा उनके भरण पोषण का प्रबंध भी किया। अकबर ने ही रहीम की शिक्षा की समुचित व्यवस्था की। रहीम अकबर के दरबार के नवरत्नों में से एक थे। वे अकबर के प्रधान सेनापति और मंत्री भी थे। वे वीर योद्धा थे और बड़े कौशल से सेना का संचालन करते थे। उनकी दानशीलता की अनेक कहानियाँ प्रचलित हैं। सन सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। कवि रहीम कई भाषाओं के ज्ञाता थे। विशेष रूप से अरबी, तुर्की, फारसी तथा संस्कृत के तो वे पंडित थे। ब्रज एवं अवधी दोनों भाषाओं पर रहीम का समान अधिकार था। Hindi काव्य के वे मर्मज्ञ थे और Hindi कवियों का बड़ा सम्मान करते थे। गोस्वामी तुलसीदास जी ने, गोस्वामी तुलसीदास से भी इनका परिचय तथा स्नेह संबंध था। इनकी रचनाएँ एवं कृतियाँ रहीम सतसई, श्रृंगार सतसई, मदनाष्टक, रास पंचाध्यायी, रहीम रत्नावली तथा बरैवे नायिका भेद आदि उनकी रचनाएँ हैं। उन्होंने फारसी भाषा में भी ग्रंथों की रचना की है। उनकी रचनाओं का पूर्ण संग्रह रहीम रत्नावली के नाम से प्रकाशित हुआ है।
आइए रहीम दास के दोहों को पढ़ा जाए। तरुवर फल नहीं खात हैं, सरवर पियहि न पान, कहि रहीम पर काजहित, संपत्ति सचहि सुजान। बच्चों, तरुवर का अर्थ होता है वृक्ष, सरवर का अर्थ होता है सरोवर, सुजान, सुजान मतलब सज्जन व्यक्ति। कविवर रहीम कहते हैं कि जिस तरह वृक्ष जो है, पेड़ कभी स्वयं अपने फल को नहीं खाता है और तालाब भी कभी अपना पानी नहीं पीते हैं, उसी प्रकार जो सज्जन लोग होते हैं, जो सज्जन व्यक्ति होते हैं, वो दूसरों के हित के लिए सब संपत्ति का संचय करते हैं। उनका जो धन होता है वह उसे दूसरों के उपकार के लिए, दूसरों के कार्य के लिए लगाते हैं। जिस प्रकार से वृक्ष अपने फल को नहीं खाते हैं, तालाब अपने तालाब के पानी को नहीं पीता है, उसी प्रकार जो सज्जन व्यक्ति होते हैं उनकी जो धन संपत्ति होती है वह उसे दूसरों के उपकार में, दूसरों की भलाई में लगा देते हैं। जो रहीम गति दीप की, कुल कपूत गति सोए। जो रहीम गति दीप की, कुल कपूत गति सोए, बारे उजियारो लगे, बढ़े अंधेरो होए। कबीर दा, रहीम दास जी कहते हैं कि दीपक एवं कुल में जन्मा कपूत, यदि कोई कुल का पुत्र जो कि बुरे रास्ते पे चलता हो, उसे कपूत की संज्ञा दी जाती है कि दीपक एवं कुल में जन्मा हुआ कपूत दोनों का ही चरित्र एक समान ही होता है। अगर जो अगर एक दीपक जब उसे हम जलाते हैं तो वह पूरे घर को रोशन कर देता है, पर जैसे जैसे उसे बढ़ाया जाता है वैसे वैसे घर में अंधकार होता जाता है। उसी प्रकार से एक पुत्र जब जन्म लेता है तो कुल का नाम रोशन कर देता है, लेकिन यदि वह सही रास्ते पर नहीं चलता है, वह परिवार के लिए भलाई का कार्य नहीं करता है, तो जैसे जैसे वह बड़ा होता है वैसे वैसे वह कुल के अंधकार का कारण होता है। रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तरवार। रहीम दास जी कहते हैं कि किसी बड़ी वस्तु को देखकर छोटी वस्तु को फेंक नहीं देना चाहिए। रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार। किसी बड़ी वस्तु को देखकर किसी छोटी वस्तु को फेंकना नहीं चाहिए, क्योंकि जो काम सुई कर सकती है वह तलवार नहीं कर सकता है। आगे देखिए, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुस चून। इस दोहे में रहीम दास ने पानी के महत्व की चर्चा की है कि पानी का हमारे जीवन में कितना महत्व है। तो रहीम कहते हैं कि पानी का बहुत महत्व होता है, इसे हमें बनाए रखना चाहिए। यदि पानी समाप्त हो जाता है तो न तो मोती का कोई महत्व होता है और न ही मनुष्य का। और साथ में चून, चून का अर्थ होता है चूर्ण या आटा। यदि आप जिस प्रकार से पानी का वह महत्व है कि अगर पानी समाप्त हो गया तो मोती का कोई महत्व नहीं होगा और न ही मनुष्य या आटे का, क्योंकि यहाँ पे देखिए पानी का अर्थ है चमक के बिना मोती बेकार है। पानी अर्थात चमक के बिना मोती बेकार है। अगर मोती में चमक नहीं है तो वह मोती क्या है? बेकार है। पानी अर्थात सम्मान के बिना, यहाँ पानी का एक अर्थ यह भी है कि सम्मान के बिना मनुष्य का जीवन व्यर्थ है। अगर मनुष्य को सम्मान नहीं प्राप्त होता है तो उसका जीवन क्या है? व्यर्थ है। और यदि जल नहीं है, पानी नहीं है, तो रोटी नहीं बन सकती है। क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास जल नहीं है तो जब तक हम अपने आटे को गूँथेंगे नहीं तो वह जो चूर्ण है, वह जो आटा है, वह भी बेकार है।
जल के बिना। तो रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। पानी के बिना मनुष्य का भी जीवन व्यर्थ है, मोती का भी जीवन व्यर्थ है और चून अर्थात आटा का भी जीवन व्यर्थ है। इसलिए हमें पानी को बचाने का और उसके महत्व को समझने का प्रयास करना चाहिए। आगे देखिए, भले बुरे सब एक से, जौ सौ बोलत नाही। भले बुरे सब एक से, जौ सौ बोलत नाही, जान परत है काकपिक ऋतु बसंत के माही। जब तक कोई व्यक्ति बोलता नहीं है, रहीम दास जी कहते हैं कि जब तक कोई व्यक्ति बोलता नहीं है तब तक उसके भले या बुरे होने का पता नहीं चलता है। लेकिन जब वह बोलता है तब हमें ज्ञात होता है कि वह भला है या बुरा है। किस प्रकार से? जिस प्रकार से बसंत ऋतु के आने पर कौवा और कोयल बोलते हैं, तब उनकी जो कड़वी और मीठी वाणी होती है उससे ज्ञात होता है कि कौन भला है और कौन बुरा है। उसी प्रकार से जब तक कोई मनुष्य बोलता नहीं है तब तब तक उसके भले और बुरे की पहचान नहीं होती है। लेकिन जिस प्रकार से बसंत ऋतु के आने पर कौवा और कोयल के बोलने पर उनकी मीठी और कड़वी वाणी का अंतर हमें पता चल जाता है, उसी प्रकार मनुष्य के बोलने पर मनुष्य के अच्छे और बुरे होने की पहचान हो जाती है। जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। रहीम दास जी कहते हैं कि जो अच्छे स्वभाव के मनुष्य होते हैं, जो अच्छी संगति में रहते हैं, जो अच्छे स्वभाव के मनुष्य होते हैं, उनकी बुरी संगति भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाती है। किस प्रकार से? जिस प्रकार से जो जहरीले सांप होते हैं वह चंदन के वृक्षों पर लिपटे रहते हैं, फिर भी उनके जहर का प्रभाव उस वृक्ष पर नहीं पड़ता है।
वे रहीम नर धन्य हैं, पर उपकारी अंग, बाटन वारे को लगे ज्यों मेहंदी को रंग। वे रहीम नर धन्य हैं, पर उपकारी अंग, बाटन वारे को लगे ज्यों मेहंदी को रंग। यहाँ पर अच्छे मनुष्यों की प्रशंसा करते हुए रहीम दास जी कहते हैं कि वे लोग धन्य हैं जिनका शरीर सदा सबका उपकार करता है। वे मनुष्य धन्य हैं जो हमेशा दूसरों की भलाई में लगे रहते हैं, दूसरों का उपकार करते रहते हैं। जिस प्रकार से मेहंदी बांटने वाले के अंग पर भी मेहंदी का रंग लग जाता है, उसी प्रकार परोपकारी का शरीर भी उसके उपकार से सुशोभित होता रहता है। यदि कोई मेहंदी किसी को देता है तो मेहंदी उसके हाथ में भी लग जाती है। तो बाटन वारे को लगे ज्यों मेहंदी को रंग। यदि कोई मेहंदी किसी व्यक्ति को लगाता है या देता है तो मेहंदी उसके हाथ में भी लग जाती है। उसी प्रकार से जो मनुष्य परोपकारी होते हैं, दूसरों का उपकार करते हैं, तो उनका जो शरीर है उनके उपकार से अपने आप ही शोभा पाने लगता है। रूठे सुजन मनाइए, जो रूठे सौ बार, रहीमन फिर फिर पोइए, टूटे मुक्ता हार। मुक्ता हार का अर्थ होता है मोतियों की माला। तो रूठे सुजन मनाइए, रहीम दास जी कहते हैं कि यदि आपका कोई प्रिय है तो यदि वो सौ बार भी रूठे तो हमें उसे बार बार मना लेना चाहिए, क्योंकि यदि मोतियों की माला टूट जाती है तो हम उन मोतियों को बार बार धागे में पिरो लेते हैं। उसी प्रकार से यदि कोई आपका प्रिय आपसे रूठ जाता है तो उसे हमें, अगर वह बार बार रूठता है, सौ बार रूठता है, तब भी हमें उसे बार बार मना लेना चाहिए। उसी प्रकार से जिस प्रकार मोतियों की माला के टूटने पर हम उसे बार बार पिरोने का कार्य करते हैं।
दीन सबन को लखत है, दीनहि लखे न कोय। दीन सबन को लखत है, दीनहि लखे न कोय। जो रहीम दीनहि लखे, दीन बंधु सम होए। दीन का अर्थ होता है दरिद्र या दयनीय दशा में पड़ा हुआ, और दीन बंधु का अर्थ होता है दीनों का सहायक, गरीबों का, गरीबों की रक्षा करने वाला, गरीबों का सहायक। रहीम दास जी कहते हैं कि दीन सबन को लखत है। जो गरीब व्यक्ति है तो गरीब व्यक्ति की दृष्टि सब पर पड़ती है, वह सबको देखता है। दीन ही लखे न कोई, पर उस गरीब व्यक्ति की ओर कोई नहीं देखता है। जो रहीम दीन ही लखे, दीन बंधु सम होए। और जो उस गरीब व्यक्ति को प्रेम से देखता है या उसकी मदद करता है तो वह दीन बंधु भगवान के समान हो जाता है। कहने का अर्थ यह है कि जो गरीब व्यक्ति होता है उसकी दृष्टि सभी पर पड़ती है, वह सबकी ओर देखता है, लेकिन सभी लोग उस गरीब की ओर नहीं देखते हैं। जिसके पास धन होता है, दौलत होता है, वह गरीब की ओर नहीं देखता है। और यदि कोई व्यक्ति ऐसा है जो ऐसे व्यक्ति को देखता है और उसकी मदद करता है तो वह उसके लिए भगवान के समान हो जाता है, दीन बंधु के समान हो जाता है। जे गरीब पर हित करें ते रहीम बड़ लोग। जे गरीब पर हित करें ते रहीम बड़ लोग। कहा सुदामा बापुरो कृष्ण मिताई जो। रहीम दास जी कहते हैं कि जो गरीबों का हित करते हैं, गरीबों का उपकार करते हैं, वे बड़े लोग होते हैं। और यहाँ पर उन्होंने कृष्ण और सुदामा की दोस्ती की चर्चा की है कि जैसे सुदामा और कृष्ण की जो दोस्ती थी वह एक साधना थी, क्योंकि कहाँ सुदामा गरीब थे और भगवान कृष्ण ने उनका कल्याण किया था। तो इसीलिए कहा गया है कि जो गरीब का हित करते हैं वे रहीम दास की दृष्टि में बड़े लोग होते हैं। और जिस प्रकार से कृष्ण ने सुदामा का कल्याण किया था, कृष्ण और सुदामा की जो दोस्ती है वह एक प्रकार की साधना है। तो उसी प्रकार से जो गरीब व्यक्ति के का उपकार करता है, उसकी भलाई करता है, वह बड़ा व्यक्ति बन जाता है।
बच्चों, आइए हम लोग शब्दार्थ की ओर चलते हैं। कंचन, सोना, घट, शरीर, कोकिल, कोयल, तरुवर, वृक्ष, सुजान, सज्जन व्यक्ति, चून, चूर्ण या आटा, उत्तम प्रकृति, अच्छा स्वभाव, धन्य, भाग्यवान, पुण्यात्मा, दीन, दरिद्र, दयनीय दशा में पड़ा हुआ, मूल, जड़, पावस, वर्षा ऋतु, दादुर, मेढक, सरवर, तालाब, पानी, इज्जत, चमक या जल, काक, कौवा, भुजंग, सांप, मुक्ताहार, मोतियों की माला, दीनबंध, दीनों का सहायक, मिताई, मित्रता। तो बच्चों, इस पाठ का उद्देश्य हम लोगों ने जो दोहा दशक पाठ पढ़ा, इस पाठ का उद्देश्य दैनिक जीवन में काम आने वाली व्यवहारिक नीति कुशल तथा अनुभवजनित बातों को वर्णित करना था। इन दोहों में हमें एक प्रकार का संदेश प्राप्त होता है, जो कि हमारे जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इन दोहों से हमें एक अमृत तत्व की प्राप्ति होती है। प्रत्येक दोहा हमें जीवन के किसी न किसी मोड़ से मिलाने का प्रयास करता है। तो बच्चों, हमें इसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास करना चाहिए। धन्यवाद।